दोस्तों आईपीएल का पांचवा मैच और एक तरह से बोलो तो सबसे बड़ा मैच खेला जाएगा गुजरात वर्सेस मुंबई के बीच में। रोहित शर्मा अब मुंबई इंडियन के कैप्टन नहीं रहे हैं और वहीं पे आपको गुजरात टाइटन के कप्तान हार्दिक पांड्या अब मुंबई इंडियन के कप्तान हैं और गुजरात टाइटन के कप्तान बन चुके हैं शुभमन गिल। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है। किस तरह से ये मैच होगा और क्या होगी इस मैच की स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की कॉम्बिनेशन वो बताऊंगा। साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं इस मैच के लिए जो ट्रम्प पिक कौन कौन से प्लेयर हो सकते हैं, पिच रिपोर्ट, प्लेयर स्टैट सारा कुछ बताऊंगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फटाक से कर दो लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। वीडियो में गिव अवे भी है, क्या गिव अवे है आगे मैं बात करूंगा। पहले लाइक सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है, कर दो तभी आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो बात करेंगे हम सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम की। तो देखो स्मॉल लीग की जो टीम मैंने बनाई है ना, अब खेला कहाँ जाएगा पहले वो देख लेते हैं और इसके बाद स्मॉल लीग की टीम कॉम्बिनेशन पर भी डिस्कस कर लेते हैं। अहमदाबाद में खेला जाएगा मोटेरा में। जैसा कि आपको पता है कि अहमदाबाद की जो पिच है ना, बैटिंग को काफ़ी सपोर्ट करती है, हाई स्कोरिंग वेन्यू है, यहाँ पर हाई स्कोर रन बनते हैं और इन दोनों टीम के पास ना कमाल के बल्लेबाज हैं, चाहे वो गुजरात हो चाहे मुंबई हो। तो विकेट कीपर सेक्शन से आप किसको किसको पिक कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं ईशान किशन के साथ जा रहा हूँ। रिद्धिमान शाह भी अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं अहमदाबाद के इस ग्राउंड पे, तो आप शाह के साथ भी जा सकते हो। फिलहाल मैं ईशान किशन के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग में देखो शुभमन गिल मस्ट पिक है, सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, केन विलियमसन, साई सुदर्शन, ये पांचों को आपको पिक करना है। पांचों में से किसी एक को भी आप ड्रॉप नहीं कर सकते, पांचों के पांचों इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। बैटिंग पिच है और ये पांचों अच्छा परफॉर्मेंस हमेशा से हेड टू हेड में भी करते हैं और इस वेन्यू पर भी करते हैं। अगर ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर हार्दिक पांड्या आप मुंबई की जर्सी में नजर आएंगे, ऑलराउंडर सेक्शन में भी अवेलेबल है। वहीं पर ओमरजाई को मौका मिला है इस बार ऑक्शन में गुजरात टाइटन ने इनको परचेज किया था अजमतुल्ला उमरजाई। और अगर आप वर्ल्ड कप की का याद होगा तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था उमरजाई का। अब रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी तगड़ा है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं, क्लासी बल्लेबाजी करते हैं, साथ साथ बॉलिंग भी आपको डेथ में भी करते हैं और इनिशियल ओवर, मिडिल ओवर हर जगह पर आप बॉलिंग इससे उम्मीद रख सकते हैं। तो चार ओवर ये फिक्स है, करेंगे ही करेंगे और बैटिंग में भी अच्छा खासा पोटेंशियल दिखा है, तो ये प्लेयर आपको ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन चॉइस हो सकते हैं उमरजाई, तो ये ध्यान में रखना है। फिर फिलहाल के लिए अभी स्मॉल लीग की टीम में रहने वाले हैं उमरजाई। बॉलिंग की बात करें तो जसप्रीत बुमराह, राशिद खान और कोटजे, कोटजे को मौका मिला है इस मैच में, खेलेंगे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि कोटजे इस मैच में खेलते हुए नजर आएंगे। और बुमराह, राशिद खान, ये तीनों इंपॉर्टेंट पिक है, तीनों को पिक करना है। ऑलराउंडर में से पांड्या, उमरजाई, इसके बाद बैटिंग में से जैसा कि मैंने बताया, और एक प्लेयर है जो जिसको आप पिक कर सकते हो वो आप पे है, चाहे ईशान किशन को पिक करो चाहे रिद्धिमान शाह को पिक करो, दोनों के लिए सेम कंडीशन सेम फॉर्म सब कुछ है। नेक्स्ट करते हैं स्मॉल लीग की टीम की कैप्टन वाइस कैप्टनसी चॉइस वगैरह देख लेते हैं। देखो मैं ये टीम जो बनाऊंगा ना वो बनाऊंगा मैं गुजरात के फेवर में, क्योंकि गुजरात की टीम मुझे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रही है। अभी मुंबई इंडियन किस तरह से खेलती है, अब रोहित कप्तान है नहीं, हार्दिक पांड्या किस हिसाब से मैनेज करते हैं टीम को, वो भी देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए जो है कैप्टन मेरे शुभमन गिल रहने वाले हैं और बीसी मैंने दिया है केन विलियमसन को। आप चाहो तो बीसी में रोहित शर्मा एक अच्छे ऑप्शन है, साई सुदर्शन थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन होगा, उमरजाई भी एक सेफ ऑप्शन होगा वीसी के लिए, राशिद खान भी एक अच्छा ऑप्शन होगा वीसी के लिए, हार्दिक पांड्या भी वीसी के लिए अच्छा ऑप्शन होगा। फिलहाल के लिए जो कैप्टन है शुभमन गिल और वीसी मैंने दिया है केन विलियमसन को। स्मॉल लीग की टीम है, four member three member head to head, किसी भी एप्लीकेशन में इस टीम से खेल सकते हो। सिर्फ एक चीज़ है, चाहे किशन को लो चाहे रिद्धिमान शाह को, बाकी कोई इसमें चेंजेस नहीं करनी है। तो ये स्मॉल लीग की टीम है। गिव के लिए मैं बता दूँ, जो जो वीडियो पे जो बेस्ट कमेंट करेगा, दो कमेंट जो रैंडम फाइंड होगा जिनका कमेंट, दो यूजर को, दो सब्सक्राइबर को, उनको हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ का गिव मिलेगा। तो कमेंट कर दो, वीडियो लाइक, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, Instagram को भी फॉलो कर लेना, Facebook पेज को भी फॉलो करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और Telegram से जरूर जुड़ जाना। इस मैच की स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो बात करते हैं ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन की। तो देखो ग्रैंड लीग में यहाँ पर थोड़ा सा इस मैच में कंफ्यूजन आपको होने वाली है, फिर भी मैं अपने हिसाब से भी जो प्रिडिक्ट कर पा रहा हूँ कल के मैच के लिए वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो कॉम्बिनेशन सब सेम है जो स्मॉल लीग की मैंने बनाई है। कैप्टन मैंने थोड़ा यहाँ पर चेंज किया है, रोहित शर्मा को कैप्टन दिया है और बीसी दिया है साई सुदर्शन को। इसमें एक दो चेंजेस कर सकते हो, जैसे किसी टीम में आप मोहित शर्मा को पिक कर सकते हो कोटजे की जगह पर, किसी टीम में आप सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप करके यहाँ पर रिद्धिमान शाह को पिक कर सकते हो। किसी टीम में आप क्या कर सकते हो, जैसे कि मैं अभी यहाँ पर दिखा देता हूँ कौन कौन से प्लेयर आपके पास अवेलेबल है जिसको आप पिक कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे बैटिंग में तो यहाँ पर एन वदेरा की बात करें तो पिछले सीजन में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था। वहीं तिलक वर्मा एक प्लेयर है, डेविड मिलर एक प्लेयर है, अभिनव मनोहर एक प्लेयर है, इन सबको भी ट्रैक कर सकते हो। खास करके ध्यान रखना एन वदेरा पे, ये काफ़ी अटैकिंग बल्लेबाजी करते हैं और रिसेंट डोमेस्टिक इनका डोमेस्टिक इनका जो अभी परफॉर्मेंस है ना एन वदेरा का काफ़ी अच्छा है। और तिलक वर्मा के बारे में तो आपको तो इंटरनेशनल मैच में भी डेब्यू इनका हो चुका है, अच्छे प्लेयर है, हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, थोड़ा सा नीचे आते हैं बैटिंग करने के लिए, इनसे आप एक दो ओवर की बॉलिंग की भी उम्मीद कर सकते हो तिलक वर्मा से। तो ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी ये मस्ट है, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो अगर आप सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप करते हो तो। ये कुछ कॉम्बिनेशन थी जो कि कॉम्बिनेशन थी जो कि मैंने आपको बताई। यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन में अगर रोहित शर्मा को कैप्टन दे रहे हो तो बीसी किसी में बुमराह को भी दे सकते हो, कोटचे को भी बीसी दे सकते हो, ये कोटचे भी आपको बीसी के लिए काफ़ी अच्छा चॉइस होगा। इसके बाद ईशान किशन भी ट्राई कर सकते हो। तो ये दो तीन जो आपको ट्राई करने हैं कॉम्बिनेशन वो मैंने बताई है। फिलहाल के लिए तो अब मैं सेव कर देता हूँ। एक और टीम कॉम्बिनेशन है जो कि लगभग मैंने बनाई है गुजरात टाइटंस के फेवर में। तो विकेट कीपर सेक्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर रिद्धिमान शाह को मैंने पिक किया है, केन विलियमसन कैप्टन है, सूर्य कुमार यादव को पिक किया है, शुभमन गिल, साई सुदर्शन, मोहम्मद नबी, ये काफ़ी बड़ा और मस्ट पिक होगा और ग्रैंड लीग के लिए रिसेंट इनका परफॉर्मेंस ना काफ़ी कमाल का रहा है, तो मोहम्मद नबी कुछ यूनिक कर सकते हैं इस मैच के अंदर। हार्दिक पांड्या, उमर जाई बीसी, जसप्रीत बुमराह, मोहित शर्मा और राशिद खान, तो ये टीम जो है ना गुजरात टाइटंस के फेवर में है, तो इस पर भी आप थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हो, कुछ कुछ प्लेयर को ड्रॉप आउट करके, जैसे कि आप सूर्य कुमार यादव की जगह तिलक वर्मा को पिक कर सकते हो। कैप्टन में आप शुभमन गिल वीसी उमर दे सकते हो या कैप्टन शुभमन गिल वीसी साई सुदर्शन दे सकते हो। आ, किसी में वीसी आप मोहित शर्मा या राशिद खान भी दे सकते हो। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन में आप फेरबदल कर सकते हो। तो ये कुछ टीम कॉम्बिनेशन थी जो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की थी। फाइनल टीम कॉम्बिनेशन जो आपको मिलेगी और फाइनल पिच रिपोर्ट, फाइनल आपको जो कंडीशन है पिच की Telegram पर मिलेगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो को लाइक कर देना। गिब्बे के लिए आपको कमेंट करना है, जो आपको मेरे वीडियो के बारे में आपको कमेंट करना है, जो रैंडमली फाइंड होगा जो कमेंट उसको हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ का टॉप टू कमेंट को दिया जाएगा। उसके लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट मैच एनालिसिस में। Best of luck guys.